Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं।
कास्टिंग के बारे में। टाइप कास्टिंग मतलब कास्टिंग ऑफ डेटा टाइप, जैसे कि डेटा टाइप को कन्वर्ट किया जाए या तो इंटीजर से फ्लोट या तो फ्लोट से इंटीजर। तो ये दो तरीके की होती है python में, implicit और explicit. Implicit conversion में क्या होता है, यहाँ पे interpreter without any human interruption अपने आप ही डेटा टाइप को चेंज करता रहता है जब भी जो भी प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, तो अगर प्रोग्राम में सपोज मैंने कोई इंटीजर वैल्यू स्टोर किया और उसमें मैंने डिवीजन ऑपरेटर लगा दिया तो ऑटोमेटिकली इसका आंसर फ्लोट में मुझे मिलेगा, और जब हम फ्लोट लगाते हैं तो फ्लोट में ही वो आंसर मुझे देता है। So this is the way, जैसे कि इंटरप्रेटर खुद ही समझ जाता है कि कैसे उसको आंसर प्रेजेंट करना है, तो वो implicit conversion कहा जाता है उसको। लेकिन जब हम ये काम फोर्सफुली करते हैं कहीं पर, जैसे कि अगर मैंने फ्लोट में पूरा कैलकुलेशन किया और मैंने आंसर प्रेजेंट किया इंटीजर में, या मुझे आंसर चाहिए इंटीजर में, तो मैं उसका डेटा टाइप रन टाइम में चेंज कर दूंगी कि जब आउटपुट प्रेजेंट हो तो उस समय वो डेटा टाइप चेंज हो जाए। तो जब हम फोर्सफुली typecasting करते हैं डेटा टाइप की, तो that is called as explicit conversion. तो इसको हम देखते हैं एग्जाम्पल की तरफ से समझेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम आपको बताऊंगी लिख करके, जो कि ये जिसमें हम फाइंड आउट करेंगे एरिया ऑफ सर्कल, और उसके लिए मैंने रेडियस डिफाइन कर दिया जो कि मैं फ्रैक्शनल फॉर्म में लूँगी रेट, और उसके बाद हम पाई की वैल्यू, हमें पता ही है कि पाई की वैल्यू आपकी होती है डेसिमल फॉर्म में, तो उसके बाद हम इसको स्टोर कर लेते हैं। पहले मैंने रेडियस ले लिया है 3.75 और उसके बाद मैं यहाँ पे एरिया फाइंड आउट करती हूँ जिसमें कि पाई की वैल्यू लिखेंगे और रेडियस। तो ऑटोमेटिकली you know कि जो पाई की वैल्यू होती है 3.14 या 22/7 इंटू आर स्क्वायर करना होता है, तो मैंने यहाँ इंटू किया, जो कि सारे वैल्यूज़ यहाँ पे मेरे फ्रैक्शनल में है, तो आंसर भी मुझे फ्रैक्शनल फॉर्म में ही मिलेगा। तो यहाँ पे ये इंटरप्रेटर खुद ही समझ जाता है that what kind of answer need to be given, यहाँ पे फ्रैक्शनल फॉर्म में ही मुझे आंसर वो मिलेगा। लेकिन जब अगर मैं अगर कहीं पे भी मैं इसकी वैल्यू चेंज करती हूँ तो ऑटोमेटिकली आंसर चेंज हो जाता है। इसको रन करा के देखते हैं, फिर ऐसे धीरे समझ में आएगा आपको कि किस तरीके से आउटपुट चेंज होता है और कैसे कास्टिंग होती है डेटा टाइप की। तो मैंने यहाँ कर दिया है प्रोग्राम को सेव और देखते हैं आंसर क्या आता है। यू कैन सी कि आंसर जो है हमारा फ्लोट में आ रहा है, फ्रैक्शनल फॉर्म में आ रहा है, क्योंकि सारे वैल्यूज़ ही फ्रैक्शनल फॉर्म में है तो फ्रैक्शनल में आ रहा है। लेकिन अब मैंने कर दिया रेडियस की वैल्यू को इंटीजर में, तो अब देख सकते हैं आप कि अभी भी फ्रैक्शनल फॉर्म में आ रहा है, क्योंकि एक इंटीजर है और दूसरा फ्रैक्शनल फॉर्म में है, तो ऑटोमेटिकली फ्रैक्शनल फॉर्म में वो हो जा रहा है। लेकिन अब इसी को अगर हमें एक्सप्लिसिट करना हो, यानी फोर्सफुली अगर डेटा टाइप चेंज करना हो, तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, जब हम प्रिंट करवाएंगे आउटपुट, यानी कि जब एरिया हम प्रिंट करवा रहे हैं वहाँ पे ऑटोमेटिकली मैं वहाँ पे लगा दूंगी, कास्टिंग कर दूंगी डेटा टाइप की, फ्लोट की जगह लगा दूंगी यहाँ पे इंटीजर। कुछ नहीं लगाया मैंने तो इंटरप्रेटर ऑटोमेटिकली फ्लोट में दे रहा है, पर मैं फोर्सफुली यहाँ पे चेंज करके आउटपुट इंटीजर में चाह रही हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वही आंसर चेंज हो जाएगा और ये मुझे आंसर देगा इंटीजर फॉर्म में। So this is called as explicit conversion.
I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको समझ भी आ गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जल्दी लौटूंगी नई वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then keep watching, keep learning, Safal Raho. Thank you so much.